Hey winners, welcome back. इस book review सीरीज में आज जिस बुक को हम कवर करने वाले हैं वो बुक है how to attract money, और इस बुक को लिखा है डॉक्टर Joseph Murphy ने। ये मेरे कुछ फेवरेट ऑथर्स में से एक हैं और डॉक्टर Joseph Murphy की एक बहुत ही शानदार बेस्ट सेलिंग और लाखों लोगों की जिंदगी चेंज करने वाली बुक आपने जरूर पढ़ी होगी, the power of your subconscious mind. ठीक इसी तरह सबकॉन्शियस माइंड के कुछ पैटर्न्स अगर हम बदलें तो हम जितना चाहें उतना पैसा अट्रैक्ट कर सकते हैं अपनी लाइफ में, जो कि उन्होंने इस बुक के माध्यम से हमें बताने की कोशिश की है। तो बिना वक्त जाया किए शुरू करते हैं। तो money को अट्रैक्ट करने के लिए, धन को आकर्षित करने के लिए सबसे पहले तो ये जानना जरूरी है कि हमारा अधिकार है रिच एंड वेल्दी होना। हम यहाँ पर एक अबंडेंट लाइफ जीने के लिए आए हैं, जिंदगी को धक्का मारने के लिए या जिंदगी को काटने के लिए नहीं। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि पैसे से दोस्ती कैसे की जाए ताकि हमारे पास हमेशा एक सरप्लस रहे, हम खूब money और खूब वेल्थ को अपनी लाइफ में अट्रैक्ट कर पाए। तो पैसे से दोस्ती करने के लिए ऑथर कहते हैं सबसे पहली चीज जो है वो जानना ये जरूरी है कि आपको पैसे को एक सिंबल ऑफ exchange की तरह देखना है कि ये वो चीज है जिससे exchange करके मेरी जिंदगी में कुछ आता है, जिसका मतलब है फ्रीडम। क्योंकि अगर मेरे पास वो सिंबल ऑफ exchange होगा तो उसके बदले में मैं कुछ भी खरीद सकता हूं। It means beauty, it means luxury, it means abundance. अब ज्यादातर लोग क्यों इन सब चीजों को हासिल नहीं कर पाते? ऑथर कहते हैं कि पैसा अगर हमारी लाइफ में निरंतर और भरपूर मात्रा में फ्लो नहीं हो रहा तो there is something radically wrong with you, और उसे ठीक करना है, उसे कोसना नहीं है। तो ठीक करने के लिए सबसे पहली चीज जो ऑथर बताते हैं वो ये कि हमको पैसे को अप्रिशिएट करना है, जिसके लिए जो सबसे पहले माइंड में पैसे को लेकर के नेगेटिव बिलीफ्स हमारे पड़े हैं या किसी ने बिठा दिए हैं या सोसाइटी ने प्रोग्राम कर दिए हैं, उनको हमको रिमूव करना है कंप्लीटली। क्योंकि याद रखो कि जिस चीज को हम कंडेम करते हैं, जिसकी निंदा करते हैं, जिसको धक्का लगाते हैं, वो हमारे पास दोबारा आना नहीं चाहता। कोई गेस्ट हो, कोई इंसान हो, हम उसकी बेइज्जती करेंगे तो वो क्यों हमारे पास आएगा, वो हमें पसंद नहीं करेगा। ठीक उसी तरह हम सब ये बात जानते हैं कि हर चीज एनर्जी है, हर चीज के साथ कुछ वाइब्रेशंस अटैच होती है। तो वो जो पैसा है उसके साथ हम ये वाइब्रेशंस क्यों अटैच करें कि हमें तुम्हारी जरूरत नहीं है, हम तो तुम्हारी निंदा करते हैं, हम तो तुम्हारी आलोचना करते हैं। तो इसीलिए सबसे पहले उसको अप्रिशिएट करना शुरू करें। पैसा तो कुछ भी नहीं कर रहा, it's a piece of paper, it's a medium of exchange. जैसे पुराने जमाने में कोई सामान खरीदना होता था तो एक इंसान के पास भेड़ें थी तो वो अपनी बहुत सारी भेड़ ले जाता था और बदले में सामान ले लेता था। अब आज इसको आसान कर दिया गया कि वो भेड़ इतनी सारी कैरी ना करनी पड़े, तो हमने एक टोकन बना लिया, हमने एक नोट बना लिया, सिक्का बना लिया कि ये पे करके हम उसके बदले में चीजें लेंगे। जैसे पुराने जमाने में बार्टर होता था। तो वो वो क्या वो बार्टर भी गलत था? क्या वो जो किसान खेती कर रहा है वो गेहूं दे करके चावल खरीद रहा है, क्या वो भी गलत है?
नहीं, आज भी तो हम वही कर रहे हैं, बल्कि हमने जो हमारे चावल थे, यानी कि जो भी हमारा हमारा काम है, उसको हमने उस पैसे में कन्वर्ट करके रख लिया ताकि वो सड़ेगा नहीं, ताकि वो गलेगा नहीं और हर एक इंसान के पास चल सकेगा। तो it's a medium of exchange. वो पैसा कैसे गलत कर सकता है? गलत करने वाले की सोच गलत होती है, अच्छा करने वाले की सोच अच्छी होती है। तो ऑथर यहां पर एक बहुत खूबसूरत कॉस्मिक लॉ बताते हैं और इस कॉस्मिक लॉ को वो बोलते हैं the cosmic law of harmony, कि हर चीज एक संतुलन में रहनी चाहिए। तो इसको समझाने के लिए ऑथर कहते हैं कि कुछ भी चीज लेने के लिए कुछ देना जरूरी है ताकि एक बैलेंस क्रिएट किया जा सके, दोनों पलड़े बराबर किए जा सके। और ये प्रकृति का, इस नेचर का, कायनात का एक तरीका है संतुलन बनाने का, हार्मनी क्रिएट करने का। तो ऑथर कहते हैं कि कुछ भी कमाने के लिए किसी को अगर हमने गलत कुछ बेचा तो वो संतुलन बिगाड़ देता है। जैसे एक एग्जांपल देता हूं, अगर हमने किसी को कोई बीस रुपए की चीज बेची लेकिन उस बीस रुपए की चीज में हमने वैल्यू दस रुपए की प्रोवाइड की, तो कहीं ना कहीं हमने उस हार्मनी को बिगाड़ दिया, उस पैसे से अपने रिश्ते को बिगाड़ दिया है। तो ऑथर कहते हैं कि हमें वैल्यू ज्यादा देने पर फोकस करना है। अगर हम वैल्यू ज्यादा देते हैं, हम बीस रुपए की वैल्यू देते हैं लेकिन हमने उसके दस ही रुपए चार्ज किए, तो ये प्रकृति का you know जिम्मेवारी बन जाती है उसकी कि वो उस बैलेंस को बराबर करे। अब वो कहीं ना कहीं से हमको वो जो हमने एक्स्ट्रा एक चीज प्रोवाइड की थी उसके बदले में हमारी वो प्राइस को बराबर करेगा, यानी कहीं और से हमें दस रुपए मिल जाते हैं। ठीक उसी तरह ऑथर कहते हैं कि बहुत सारे लोग एविल तरीके से या बुरे तरीके से पैसे को कमाते हैं और कई बार देखने वाले को भी ये लगता है कि यार ये गलत तरीके से लाखों रुपए कमा रहा है लेकिन फिर भी इसके पास पैसा आए जा रहा है। तो ऑथर कहते हैं कि वो जो हार्मनी है, वो जो उस जिसको उसने गड़बड़ किया, यानी कि पैसे बहुत सारे चार्ज कर लिए लेकिन उसके बदले में वो सेटिस्फैक्शन नहीं प्रोवाइड की या उतनी वैल्यू प्रोवाइड नहीं की, तो जरूरी नहीं है कि कुदरत उसको उसका रिवॉर्ड या उसका जो खामियाजा है वो पैसे की शक्ल में ही देगा। ये तो हमारे इंसान की बनाई हुई सोच है मेरे दोस्त। हमें लगता है कि हमारा, हमने कुछ अच्छा किया, कंपनी में अच्छा किया तो उसके बदले में हमें पैसे ही मिलने चाहिए। कुदरत ये नहीं जानती है, कुदरत जानती है हैप्पीनेस, कुदरत जानती है ब्लिस, कुदरत जानती है हेल्थ। तो उसके बदले में हो सकता है वो हमारी हेल्थ को अच्छे से नवाज दे, हो सकता है वो हमारी खुशियों में इजाफा कर दे, हो सकता है हमारे परिवार में हर कोई हेल्दी हो, हैप्पी हो, सेटिस्फाइड हो। तो जरूरी नहीं है कि अगर किसी ने गलत किया तो उसको पैसे का ही लॉस होगा, उसकी मेंटल हेल्थ का लॉस हो सकता है, उसको एंजाइटी के रूप में लॉस हो सकता है, उसको किसी बीमारी के रूप में लॉस हो सकता है। तो कहीं ना कहीं प्रकृति उस संतुलन को बनाना चाहती है, उस हार्मनी को क्रिएट करना चाहती है कि जो प्राइस हम किसी से चार्ज करते हैं उसके बराबर की वैल्यू दें। इनफैक्ट अगर हम कम वैल्यू देते हैं तो हमें उसकी वैल्यू कहीं ना कहीं पे करनी पड़ती है। तो जैसे मैंने बताया वो किसी भी सेगमेंट से जा सकती है। और ये तो आज हम सब जानते हैं कि ये पूरा का पूरा ब्रह्मांड, ये पूरा यूनिवर्स एनर्जी, फ्रीक्वेंसी और वाइब्रेशन से ऑपरेट हो रहा है और जिस तरह की वाइब्रेशंस हम उस पैसे के साथ अटैच करते हैं वही हमारी जिंदगी में अबंडेंस को लेकर के आता है। इसको मैंने बहुत डिटेल में और अच्छे से इस Book Review में आपको समझाया था, हैप्पी मनी बाय केन होंडा, कि कैसे खुशी-खुशी पैसे के साथ हम संबंध बना सकते हैं। अगर आपने ये नहीं देखा तो जरूर देखना। तो इसका इस्तेमाल ह्यूमैनिटी को ब्लेस करने के लिए होना चाहिए, ह्यूमैनिटी की हेल्प करने के लिए होना चाहिए, क्योंकि अगर हम ऐसा करते हैं तो हम एक हार्मनी क्रिएट करते हैं। और हाँ, ये जो मैं प्रयास कर रहा हूं कि बुक को डीपली इलैबोरेट करके आपको समझाऊं कि आप उस बुक का क्रक्स समझ पाएं, अगर आपको ये मेरी कोशिश, मेरा प्रयास अच्छा लगता है तो आप भी इस हार्मनी को जरूर क्रिएट कीजिए। बदले में एक छोटा सा लाइक आप चाहें तो इस वीडियो पर ड्रॉप कर सकते हैं, चाहें तो बड़ा सा कमेंट भी ड्रॉप कर सकते हैं, और अगर कुछ भी ना करना चाहें तो कोई बात नहीं, एक जेंटल सी स्माइल अगर आपके चेहरे पर आ गई वीडियो देखते हुए, सुनते हुए, या इसकी किसी भी एक लर्निंग को आपने अपनी जिंदगी में फॉलो कर लिया तो वो भी मेरे लिए बहुत बड़ी ब्लेसिंग का काम करेगी। वो कहते हैं कि हमें अपने सबकॉन्शियस को पैसे की कांस्टेंट सप्लाई के लिए अफर्म और प्रोग्राम करना पड़ेगा। और ये तो हम सब जानते हैं, इस बुक में हमने बहुत अच्छे से सीखा कि कैसे सबकॉन्शियस माइंड हमारी लाइफ में बहुत बड़े-बड़े चेंजेस लेकर के आ सकता है। मैं कहता हूं the secret is an amazing book, बहुत अच्छी बुक है, लेकिन उससे भी 10 गुना ज्यादा पावरफुल, चमत्कारी अगर कोई चीजें आपको अपनी जिंदगी में फॉलो करनी है तो ये बुक आपके लिए बेस्ट हो सकती है, the power of subconscious mind. अगर आप चाहेंगे तो इसकी भी एक ब्यूटीफुल समरी आपके साथ जरूर शेयर करूंगा, इसका रिव्यू जरूर शेयर करूंगा। तो कहने का मतलब है ऑथर का कि हमें अपने सबकॉन्शियस को प्रोग्राम करना पड़ता है। तो आप रेगुलरली, ऑथर बोलते हैं कि ये एफर्मेशंस आप रेगुलरली बोल सकते हैं कि money is forever circulating in my life, पैसा लगातार मेरे जीवन में प्रवाहित होता रहता है, and there is always a divine surplus. और इस एफर्मेशन की सच्चाई को फील करना है, you know, जितना ज्यादा आप इसको फील करें कि हाँ there is some divine power जो कि मेरी लाइफ में अबंडेंस को हमेशा से सप्लाई करती रहती है। कई लोग ये बोलते हैं कि एफर्मेशंस तो हमारी काम ही नहीं करती हैं, ये बार-बार बोलने से हम अमीर थोड़ा हो जाएंगे, अगर ऐसा ही होता तो दुनिया का हर इंसान अमीर हो जाता। कई लोगों को सुना होगा ऐसा, लेकिन Joseph Murphy बोलते हैं ऐसा नहीं है। ये एफर्मेशंस कैसे काम करती हैं आपको थोड़ा सा बताता हूं कि जो हमारा सबकॉन्शियस है वो उस थॉट और फीलिंग को लेता है जो सबसे ज्यादा डोमिनेंट होती है, जो सबसे ज्यादा प्रबल होती है। और ये तो आप जानते होंगे कि हमारा सबकॉन्शियस अगर हम इसको प्रोग्राम करना चाहते हैं तो हमको बहुत हार्ड फीलिंग्स के साथ, डोमिनेंट फीलिंग के साथ, पावरफुल फीलिंग्स के साथ कोई भी बात अपने सबकॉन्शियस को देनी होती है। अब बहुत से लोग जो ये बात बोल रहे हैं कि I am wealthy, I am prosperous, तो उन्होंने ठीक है इसको बहुत फीलिंग के साथ बोला, लेकिन वहीं अगले ही पल 2 मिनट के बाद वो कहते हैं यार बिल ही नहीं भरा जा रहा, पैसे आ ही नहीं रहे, कोई क्लाइंट मिल ही नहीं रहा। तो कहीं ना कहीं वो जो 2 मिनट उन्होंने 2 पॉजिटिव लाइंस को बोला वो सिर्फ लाइंस हैं, बल्कि उसके बाद वो जो 23 घंटे और 58 मिनट पूरे दिन में कहीं ना कहीं सोते हुए जागते हर टाइम वो जो नेगेटिव फीलिंग्स उनके माइंड में चल रही हैं कि मेरे पास तो पैसा आ ही नहीं रहा, अपने तो बिल ही नहीं भरे जा रहे, अपनी तो इनकम ही नहीं हो रही, अपने को कोई क्लाइंट ही नहीं मिल रहा है, कोई वेंडर नहीं मिल रहा है अच्छा माल देने वाला, तो वो पूरे दिन में जो नेगेटिव प्रोग्रामिंग हो रही है वो डोमिनेंट है।
वो ज्यादा प्रबल है। और हमारा सबकॉन्शियस, मैंने बोला कि उन फीलिंग से चलता है जो डोमिनेंट होती हैं, जो ज्यादा प्रबल होती हैं। तो क्यों रिजल्ट मिलेंगे, कैसे रिजल्ट मिलेंगे? नहीं मिलते हैं। इसीलिए कई बार ये बोला जाता है और ऑथर भी इस बुक में बोलते हैं कि जो लोग स्पिरिचुअली ग्रो कर जाते हैं ना, जो स्पिरिचुअल डेवलपमेंट की जर्नी पर थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं, उनकी लाइफ में कैसे सब कुछ अबंडेंटली फ्लो करने लग जाता है। आपने बहुत से ऐसे लोगों को देखा होगा जो रेगुलरली मेडिटेशंस करते हैं, स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस करते हैं और उनकी लाइफ बहुत खूबसूरत और ब्लिस से भरती जाती है। उसका रीजन डॉक्टर Joseph Murphy बताते हैं कि जब हम स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस में होते हैं तो एक बिलीफ हमारे साथ कनेक्टेड हो जाता है। वो बिलीफ ये है कि there is some supreme power, कोई ना कोई ऐसा है, डिवाइन बीइंग ऐसा है, अल्लाह, वाहिगुरु, गॉड, परमात्मा या जो भी ये कायनात है, यूनिवर्स है, ये कहीं ना कहीं मेरे साथ है और हम उसके साथ अलाइन होने लगते हैं। तो जब हमको ये जो सुप्रीम बीइंग है, जो हमको सब कुछ दे रहा है, जिसने ये पूरा का पूरा क्रिएशन रचा है, जब हम उसमें एक बिलीफ और विश्वास डेवलप करते हैं तो वो दो मिनट उस एफर्मेशन को बोलने के बाद हम उस नेगेटिव स्टेट में नहीं जाते कि यार मुझे तो नहीं मिल सकता। वो स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करने वाला इंसान ये जानता है कि जब मैंने ये ऊपर वाले के हाथ में दे दिया या इस सुप्रीम पावर को मैंने ये बता दिया कि मैं जिंदगी में क्या चाहता हूं, तो वो होगा ही होगा। क्योंकि ये डिवाइन एनर्जी जो है, जो ये कॉस्मोस है, ये हमेशा हमारी फीलिंग्स को, हमारी वाइब्रेशंस को, हमारी एनर्जी को रिस्पॉन्स देता है, जैसे कि डॉक्टर Joseph Murphy ने the power of subconscious mind में बताया। तो जब वो लोग जिनको पैसे नहीं मिल रहे, एफर्मेशंस बार बार करने पर भी जब वो कहते हैं कि I am prosperous, तो उनका जो कमी वाला भाव होता है ना, वो ज्यादा डोमिनेंट हो जाता है और उनके अंदर से एक मन ये जानता है कि ये इंसान झूठ बोल रहा है, ये बोल रहा है I am wealthy, I am healthy, I am prosperous, मेरे पास बहुत पैसा है। थोड़ी देर बाद वो कहता है चल झूठे <laughs> क्या बोलता है, क्योंकि थोड़ी देर बाद वो खुद ही जान रहा है कि इसका जो फीलिंग, डोमिनेंट फीलिंग वाला थॉट है, वो तो कुछ और ही निकल करके आ रहा है। सबसे बड़ी जो सुपर पावर है वो है हमारा बिलीफ, क्योंकि हमारे बिलीफ से, हमारे मान लेने से, जिस चीज को हम सच मान लेते हैं उस फीलिंग को हम डोमिनेंट बना पाते हैं। अक्सर आपने एक चीज देखी होगी कि कई बार हम उस डॉक्टर से एक बहुत छोटी सी दवाई से भी ठीक हो जाते हैं जिसमें हमारा बिलीफ होता है, और कई बार कोई ऐसा डॉक्टर जो हमको दवाई पे दवाई देता जाए, हमारे पास कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमें लगता है यार हम उस वाले डॉक्टर के पास नहीं जा रहे हैं जिसने पिछली बार हमें ठीक किया था। तो कहीं ना कहीं वहां डॉक्टर की दवाई से ज्यादा हमारे बिलीफ सिस्टम का रोल है। इसी को तो बोला गया प्लेसिबो इफेक्ट, नोसीबो इफेक्ट, कि दवाई से ज्यादा उस चीज की सोच, उस चीज का बिलीफ हमारे ऊपर काम करता है। तो एक बहुत सिंपल से विजुअलाइजेशन के प्रोसेस को आप फॉलो कर सकते हैं जो डॉक्टर जो डिस्पेंजा अपनी बुक में बताते हैं। वो कहते हैं कि इसके 100% अमेजिंग रिजल्ट्स आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, वो दावा करते हैं इस बात का। तो वो क्या बोलते हैं? वो बोलते हैं कि दिन में एक बार कभी भी, चाहे शेव करते हुए मिरर में ही आप देख करके ये बोलें, और दिन में कम से कम 5 से 10 मिनट तक इस चीज को रिपीट करें अपने माइंड में, हेल्थ, वेल्थ एंड सक्सेस।
Do not say I am healthy और I am successful. ये मत बोलो कि I am successful या I am healthy, सिर्फ ये बोलो हेल्थ, वेल्थ एंड सक्सेस। और इन तीनों चीजों को बोलते हुए इन चीजों को फील करो पूरी कन्विक्शन से कि जब आप बोलो हेल्थ तो अपनी मेंटल जो इमेज यहां पर क्रिएट होती है माइंड में, उसमें अपनी हेल्थ को, ब्यूटिफाइड हेल्थ को देखो, इंप्रूव्ड हेल्थ को देखो। जब आप बोलो वेल्थ तो अपनी जिंदगी में क्या वेल्थ आप चाहते हो, कितना पैसा, कहाँ की वेकेशन, कैसा घर, कैसी गाड़ी, क्या बैंक बैलेंस जो आप चाहते हो, उसको विजुअलाइज करो। तो इन तीन वर्ड्स को ही मैजिकली सिर्फ दिन में पांच से दस मिनट तक अगर आप इनको बोलते हो, इनकी मेंटल क्लैरिटी को, पिक्चर्स को यहां पर देखते हो, इनको फीलिंग्स के साथ विजुअलाइज करते हो, तो डॉक्टर जो डिस्पेंजा बोलते हैं कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये किसी की लाइफ में काम ना करे। बस इसमें दो चीजों का ध्यान रखना है, एक की फीलिंग बहुत ज्यादा डीप हो और दूसरा आपका बिलीफ बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो। डर नहीं हो कि यार ये जो मैं बोल रहा हूं ये कल को हुआ ना हुआ तो पता नहीं, बिलीफ हो कि जो मैंने बोला है वो होगा ही होगा। बहुत सारे सैकड़ों ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जहां पर लोगों ने सिर्फ इस प्रोसेस को फॉलो किया, उसको फील किया डीपली और उसमें बिलीफ रखा कि आज नहीं तो कल ये होना ही होना है, क्योंकि ये जो यूनिवर्स सुपर पावरफुल यूनिवर्स है, इसको मैंने अपनी बात सौंप दी है, अब ये मेरी चीज को मुझ तक पहुंचाएगा ही पहुंचाएगा। और उसके लिए थोड़ा सा प्रयास करते रहे, थोड़े से एक्शन लेते रहे। मैंने बोला ना, ये जो यूनिवर्स है ये हार्मनी क्रिएट करना चाहता है, ये देखना चाहता है जो आप बोल भी रहे हो वो करते भी हो, वॉक योर टॉक। इसलिए अक्सर बोला जाता है कि हमें वो नहीं मिलता सिर्फ जो हम चाहते हैं, हमें वो जल्दी मिलता है जो हम होते हैं। यानी अगर मैं कोई गलत काम कर रहा हूं लेकिन चाह अच्छा रहा हूं तो मुझे उसके रिजल्ट नहीं मिलेंगे, क्योंकि हार्मनी नहीं है यहां पर। लेकिन अगर जो मैं कह रहा हूं वही मैं कर भी रहा हूं, वॉक, वॉक द टॉक है यहां पर, तो मुझे उसके रिजल्ट्स बहुत जल्दी मिलेंगे। तो ठीक उसी तरह जो मैं चाह रहा हूं, जो मैं कह रहा हूं, अगर वो मैं हूं भी, उसी प्रोसेस को भी मैं फॉलो कर रहा हूं, अगर मैं हेल्थ को चाह रहा हूं और हेल्थ के लिए कुछ स्टेप्स भी मैं ले रहा हूं, तो कंग्रुएंस हो गया ना, एक, एक हार्मनी क्रिएट हो गई, तो वो मुझ तक पहुंचेगा ही पहुंचेगा। इस बिलीफ को अगर हमने एस्टैब्लिश कर लिया, you can change anything in your life. Next author बोलते हैं, all of our external movements, motions and actions follow the inner movements of the mind. हमारे बाहर जो भी कुछ हो रहा है वो सिर्फ और सिर्फ हमारा जो मेंटल प्रोजेक्शन है उसका ही नतीजा है। अगर कोई बीमारी मिल रही है तो वो भी आज ये प्रूव कर चुका है साइंस की हमारी 95% से ज्यादा डिजीज साइकोसोमैटिक होती हैं। हमारी सोच, हमारे इमोशंस, हमारे नेगेटिव फीलिंग्स ने क्रिएट की हुई होती हैं। तो ऑथर भी वही बात बोल रहे हैं कि जो भी फिजिकली हम स्टेप्स ले रहे हैं बाहर, या जो भी ऑब्जेक्टिव हमें बाहर मिल रहा है, जो पैटर्न्स हमें बाहर मिल रहे हैं, वो कहीं ना कहीं हमारे इंटरनल, हमारे माइंड का सबकॉन्शियस में जो स्टोर हो चुका है उसका ही नतीजा है। और ये जो थॉट्स एंड फीलिंग्स हैं यही हमारी डेस्टिनी को क्रिएट करती हैं।
तो अगर हमारे पास हेल्थ को लेकर के कॉन्शियसनेस है, हम 24 घंटे हेल्थ को लेकर के कॉन्शियस हैं, तो ये हमारी हेल्थ को बेटर करेगा। क्योंकि अगर हम उस चीज को लेकर के कॉन्शियस हो गए तो हम बैड स्टेप्स भी नहीं लेंगे और एक बिलीफ के साथ, कन्विक्शन के साथ आगे बढ़ेंगे। तो वो बोलते हैं कि consciousness of wealth produces wealth. जैसे हेल्थ की कॉन्शियसनेस हेल्थ प्रोड्यूस करती है, वैसे ही वेल्थ की कॉन्शियसनेस वेल्थ प्रोड्यूस करती है। तो कॉन्शियसली जब हम वेल्थ को ऑब्जर्व करने लग जाते हैं, उसमें एक बिलीफ रखते हैं, उसके साथ फीलिंग्स को अटैच करते हैं, तो वो वही चीज हमारी जिंदगी में लेकर के आती है। और सबसे जरूरी बात यहां पर जो ऑथर बोलते हैं कि अगर हम पैसे को अपनी जिंदगी में अट्रैक्ट करना चाहते हैं, तो वो बोलते हैं कि दूसरों के पैसे को भी, दूसरों के धन को, हेल्थ को, वेल्थ को, सक्सेस को आप ब्लेसिंग्स दीजिए। क्योंकि वो बोलते हैं what you bless you multiply and what you condemn you lose. आप जिस चीज को ब्लेसिंग्स देंगे वो आपकी जिंदगी में बढ़ बढ़ के गुना होके मल्टीप्लाई होके आएगा, और जिसको आप कंडेम करेंगे, निंदा करेंगे, वो हम उसको खो देते हैं, जिंदगी से वो चला जाता है। तो अगर हम कहीं किसी दूसरे इंसान को, दोस्त को, कुलीग को, किसी रिश्तेदार को, किसी दुश्मन को ज्यादा पैसा कमाते हुए देखते हैं, ज्यादा सक्सेसफुल होते हुए देखते हैं, तो कहीं ना कहीं माइंड में लगता है कि यार मैं रह गया। लेकिन ऑथर यहाँ पे बोलते हैं कि आपको उसको ब्लेसिंग देनी है, आपको देखना है कि वो डिवाइन एनर्जी तो लगातार अपना काम करती जा रही है, तो वो जो उसको मिला है उसको अगर आप ब्लेसिंग देते हैं तो वो आपकी जिंदगी में भी आता है। इसलिए the law of action and reaction को समझिए, द लॉ ऑफ हार्मनी को समझिए, पैसे को अप्रिशिएट कीजिए, दूसरे के पैसे को अप्रिशिएट कीजिए, दूसरे की सक्सेस को अप्रिशिएट कीजिए, और कहीं ना कहीं ये प्राइस एंड वैल्यू का एक हार्मनी क्रिएट कीजिए कि जो मुझे चार्ज करना है उससे ज़्यादा मुझे प्रोवाइड करना है, ताकि ये यूनिवर्स जब संतुलन बिठाए, आप चाहते नहीं है, आपने सिर्फ बांटा है, चाहत नहीं है, लेकिन जब ये यूनिवर्स संतुलन बिठाए तो वो अपने आप बराबर कर दे आपका हिसाब किताब उस अच्छे से या बुरे से, जो भी चीज़ आपकी ज़िंदगी में आने वाली थी उससे। और कहते हैं कि ये जो भी आप जिस भी चीज़ की रियलिटी माइंड में क्रिएट करना चाहते हो उसको फियर और डाउट से और वरी से हमेशा के लिए दूर रखो। अगर आपने एक बिलीफ एस्टैब्लिश कर लिया, चाहे किसी को काम को करते हुए कि मैं ये करके रहूंगा, पैसा कमाते हुए कि मैं इतना हासिल जरूर कर लूंगा, मैं इतनी सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूं, इतनी वैल्यू प्रोवाइड कर रहा हूं, तो उससे फियर को दूर रखो। डरो मत पूरे दिन में कि यार होगा या नहीं होगा। डाउट को दूर रखो कि यार मैं कर भी पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। अपने ही ऊपर कई बार हम डाउट करने लग जाते हैं, लेकिन इस यूनिवर्स के ऊपर, इस कायनात के ऊपर, उस सुप्रीम बीइंग के ऊपर डाउट मत करो, क्योंकि एक बार जो उसने कमिटमेंट कर दिया उसके बाद वो अपने आप की भी नहीं सुनता है, वो हार्मनी को बराबर करता है और हम तक अबंडेंस को पहुंचाता है। तो मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं कि आप अपनी ज़िंदगी में बहुत सारा धन अट्रैक्ट कर पाएं, अच्छी वाइब्रेशंस के साथ, पॉजिटिव एनर्जीज के साथ लोगों की लाइफ में वैल्यू ऐड कीजिए, और ये झक मारते हुए ज़रूर से ज़रूर पीछे आएगा, इस बात का मैं दावा करता हूं।